दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर। फ्रेंड, ये काफ़ी स्पेशल वीडियो है और ये वीडियो एक्चुअली हम कह सकते हैं कि एजुकेशन पर्पस से रिलेटेड नहीं है। ये कि इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं आपके थोड़े अंदर मोटिवेशंस जगाएगी। तो ये भी कह सकता हूँ कि एक मोटिवेशन वीडियो भी नहीं है, एक ओरिजिनलिटी की तरफ आगे बढ़ते हुए कुछ टॉक्स करेंगे और इसी से रिलेटेड ये छोटी सी वीडियो मैं बना रहा हूँ। अभी क्या है कि फाइव मंथ्स रह गए हैं प्रीलिम्स के, लेस देन फाइव मंथ्स से कम है और वर्कलोड काफ़ी ज़्यादा है आप लोगों के ऊपर और काफ़ी लोगों ने तो स्टार्ट भी नहीं किया होगा अभी, क्योंकि अपनी लाइफ में इतने फ्रस्ट्रेट हैं, अपनी लाइफ में इतने बिजी शेड्यूल है, ये करना तो काफ़ी कुछ चाहते हैं लेकिन हो नहीं पा रहा है, राइट। यही होता है। स्पेशली अगर बात करें वर्किंग एस्पिरेंट्स की कि यार नौ से दस घंटे ऑफिस में खटकने के बाद, बॉस की किचकिच सुनने के बाद, अपना बेस्ट देने के बाद भी, पॉलिटिक्स, ऑफिस की पॉलिटिक्स, ये सब होने के बाद भी काफ़ी मुश्किल होता है, मैं समझ सकता हूँ। इवन दैट स्पेशली अगर पहले मैं बात करता हूँ वर्किंग एस्पिरेंट्स की, तो लग रहा होगा कि मुश्किल है यार, लगता है शायद इसी में ही गुजारा करना पड़ेगा लाइफ पर, इसी इसी जॉब में। और सिविल सर्विस से रिलेटेड शायद मुश्किल हो, कुछ इस तरह के आपके दिमाग में कुछ पॉइंट्स चल रहे होंगे। इनसिक्योरिटी होगी लाइफ को लेके। कुछ लोग ऐसे भी हैं, दे हैव अ चाइल्ड, एक नहीं दो दो चाइल्ड हैं और लाइफ सेटल नहीं है एक्चुअली, दिक्कत ये है सारी। प्राइवेट जॉब आप लोगों को भी पता है कि खून ही चूसते हैं और तो कुछ नहीं करते ये लोग। तो क्या करें, कुछ समझ नहीं आ रहा। दिल में इच्छाएं तो बहुत हैं बट कर नहीं पा रहे हैं, टाइम ही नहीं है इतना। एग्जैक्टली मैं समझ सकता हूँ। फ्रेंड्स, एक्सक्यूजेस होते हैं लाइफ में, हम भी मानते हैं। अगर हमारा पढ़ने का मन नहीं है तो एक्सक्यूजेस बहुत ज़्यादा खड़े हो जाते हैं। पेन नहीं है मैं नहीं पढ़ूंगा, बुक नहीं है मेरे पास, लैपटॉप में इंटरनेट स्पीड धीरे है तो मैं नहीं पढ़ूंगा, मेरा पढ़ने का मन नहीं है मैं नहीं पढ़ूंगा। लेकिन अगर आप ठान लो किसी चीज़ को कि नहीं यार, एटलीस्ट लड़ो, लड़ना है मुझे, कोई नहीं, हार होगी, क्या होगा, हार ही होगी, इससे ज़्यादा और क्या होगा, बट एटलीस्ट कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हम सीखेंगे तो सही, चाहे हमारे, चाहे किसी से रिलेटेड। क्योंकि यूपीएससी एक बहुत ब्रॉड कंसेप्ट है, इसमें आपके व्यूज़, एक मैच्योरिटी आपके अंदर आनी स्टार्ट हो जाती है और आप एक सोचने की क्षमता रखना स्टार्ट कर देते हैं। तो हो सकता है वर्किंग एस्पिरेंट्स डेली बेसिस पे जूझ रहे हैं अपनी लाइफ को लेके, सिक्योरिटी को लेके, सोच रहे हैं कि अब तो शायद टाइम निकल गया, अगले साल देखेंगे। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनका लास्ट अटैम्प्ट होगा इस बार, अगले साल एज ख़त्म हो जाएगी। हम यही बोलेंगे कि एटलीस्ट एक बार लड़ो, कोई नहीं, लड़ो तो सही एक बार। दो ही बात होंगी, या तो हार जाओगे या जीत जाओगे। हार गए तो कोई नहीं, it's a part of life. जीत गए तो आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी और इवन आप अपनी सोसाइटी के अंदर जब आप आगे आएंगे तो आपकी लोगों का कह सकता हूँ कि आप लोगों की सोसाइटी मीन्स उनकी लाइफ चेंज करेंगे। यही है कि लड़ो, उठो एक बार, हमारे साथ उठो। अगर नई चीज़ें समझ आ रही तो वेबसाइट पे जाइए, डेली टारगेट देखिए, हैव सम आइडिया। हम ये नहीं कहते यार हमें फॉलो करो, जहाँ से आपको जो भी रिसोर्सेज मिलते हैं आपको टू द पॉइंट लगते हैं उनको फॉलो करो। बट एक अंदर जो एक एहसास है कि यार एक बार मेहनत करनी चाहिए थी, एक बार ज़रूर करनी चाहिए थी शायद, तो वो एक अपने जो दिल की फीलिंग्स है ना आपकी, एटलीस्ट उसके लिए लड़ो इस बार कि लाइफ भर गिल्टी फील ना हो कि यार मेरे पास टाइम था मैं कर लेता तो आज शायद ज़िंदगी ख़त्म हो जाती, ज़िंदगी कुछ और होती, या फिर ऐसा भी कुछ पॉइंट। तो वर्किंग एस्पिरेंट्स वालों को यही बोलूँगा कि एटलीस्ट एक बार उठो, क्योंकि लाइफ में ना फिर, क्योंकि बत्तीस के बाद तो फिर आप अपनी लाइफ में बिजी हो जाएंगे, क्योंकि ऑफ कोर्स मैरिड हो जाती है, शादी हो जाती है, बच्चे हो जाते हैं, फिर उसकी लाइफ में किसी के डायपर नहीं है, किसी चड्डी नहीं, किसी बनियान नहीं है, इसी में आदमी कंफ्यूज रहता है ज़िंदगी भर, तो इसी में उलझ जाओगे। तो जिनके पास they have, if you have a time, कोई नहीं यार, अरे पाँच महीने से कम है, बट एक बार अपनी तरफ से लड़ के देखो। स्पेशली अगर मैरिड लोगों की बात करूं, कोई नहीं, आप अपनी वाइफ पे या फिर अगर कोई वाइफ सुन रही है तो सिस्टर्स यानी कि सुन रही है तो अपने हस्बैंड पे विश्वास करके देखो, कोऑर्डिनेट करो और एक बार अच्छे से समझाओ कि बस ये पाँच महीने मुझे अपने अपने जी लेने दो, ज़िंदगी भर फिर मैं आपके तरह चलूँगी या चलूँगा जो भी है। क्योंकि ऑफ कोर्स मैरिड लाइफ भी एक बोल सकता हूँ कि काफ़ी किस्मत वालों को मिलती है, तो इसके रिलेटेड तो मैं आगे नहीं जाना चाहूँगा। बस यही बोलूँगा कि एटलीस्ट थोड़ा समझाने की कोशिश करो और एक बार अपना बेस्ट दो। कोई नहीं, ये मान के चलो हमने हारना है, पर लड़ के हारना है, मैदान छोड़ के नहीं भागना।
डटे रहना है लास्ट तक, बाकी किस्मत। तो एटलीस्ट स्टार्ट तो करो, कोई नहीं यार, एक चैप्टर ही होगा ना, अरे एक पेज होगा, एक ही दिन में एक पेज होगा, कोई नहीं, चलने दो एक दो दिन, तीन दिन। ऑटोमेटिक मोटिवेशंस आपके अंदर आएंगे जब आप देखोगे एवरीडे टाइम टेबल हमारा भी स्कैन करो एक बार कि यार क्या चीज़ें डल रही हैं, क्या चीज़ें नहीं डल रही हैं, बाकी चलने दो, कोई नहीं, एक पेज पढ़ोगे, दो पेज पढ़ोगे, पर एक टाइम ऐसा भी आएगा जब एक गाड़ी आपकी जो है ना आपकी स्पीड भी पकड़ेगी, मुझे पता है। तो एटलीस्ट स्पेशली मैरिड लोग में काफ़ी मेल्स आते हैं हम लोगों के पास। एक ऐसी मेल है जिसकी सेवन इयर्स की डॉटर है, तो उसने एक बात बोली हमें कि बॉस मैं अपने लिए नहीं, अपने लिए नहीं लड़ रहा इस बार, मैं अपनी बेटी के लिए लड़ रहा हूँ। तो एटलीस्ट आप भी अपनी फैमिली के लिए लड़ो, अपनी वाइफ के लिए या फिर जो भी है। बाकी जो बैचलर्स हैं कोई नहीं, आपके पास if you have a time तो अपने लिए लड़ो, स्टार्ट करो, कोई नहीं। हार जीत तो यार चलता रहता है लाइफ में, हार भी गए तो एक्सपीरियंस मिलेगा, इन फ्यूचर में कहीं ना कहीं किसी ना किसी फील्ड में सक्सेस ज़रूर हो होगे। ज़रूरी नहीं कि अगर कुछ लोग अगर यूपीएससी में फ़ेल हो जाते हैं तो अपनी लाइफ ख़त्म कर देते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। लाइक गूगल का सीईओ, बहुत एग्जाम्पल्स भरे पड़े हैं यार, उसने भी दो अटैम्प्ट दिए थे, नहीं हुआ, आज वो गूगल का सीईओ है और एक मोर देन इतनी सैलरी ले रहा है, तो आप सबको पता ही होगा मैं किसकी बात कर रहा हूँ। तो ऐसा कुछ नहीं है, लाइफ कहीं ना कहीं पॉजिटिव वे में किसी ना किसी एंगल्स पे आपको एक सक्सेस आपको ज़रूर देगी। हो सकता है सिविल सर्विस में ना भी हो, बट किसी ना किसी फील्ड के अंदर आपको ज़रूर सक्सेस देगी। सोसाइटी के प्रति कहीं ना कहीं आप कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन जरूर करते रहेंगे, डायरेक्टली इनडायरेक्टली व्हाटसोएवर जो भी है। तो ये तो बात थी अभी वर्किंग एस्पिरेंट्स की, अब बारी आती है फ्रेशर्स पे। यार सिंपल सी बात है, आप लोगों के अंदर काफ़ी जज्बा है और जुनून है, एक लगन है और एक तड़प है IAS को पाने की। कोई नहीं, लेट हो पर चीज़ें बहुत हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स हैं, अगर बारह से चौदह घंटे की स्टडी दिन रात लगा दो तो कोई नहीं लिख, कोई नहीं आपको रोक पाएगा मेंस लिखने के लिए। But it should be a smart study. Hard work तो करना है, इसमें कोई दो राय नहीं है यार। हार्ड वर्क के साथ थोड़ा सा स्मार्ट वर्क भी करना है कि क्या चीज़ें पढ़नी है और क्या चीज़ें छोड़ के चलनी है। तो देखना कभी ना कभी हम कौन हैं, दैट्स नॉट अ मैटर, हम भी आप लोगों जैसे ही हैं, बट एक बार लड़ो आप भी एटलीस्ट अपने करियर के लिए।
और उनके लिए जो आपके पीठ पीछे हँसते हैं राइट होता है सभी के साथ यार ऑफ कोर्स ह्यूमन है नेचर है इंडियन सोसाइटी है तो ये इम्पैक्ट रहता ही है। आपको गुस्सा भी बहुत आता होगा ना कि जब कोई आपका फ्रेंड कहीं अच्छी जगह लग गया सेटल हो गया और आप अभी तक स्ट्रगल कर रहे हैं, अभी तक लक्ष्मीकांत की बुक की तरफ सोच रहे हैं कि करूँ ना करूँ, क्या करूँ। शायद क्रिटिकल कमेंट्स भी मिलते होंगे, मिलते हैं यार, सभी के साथ मिलते हैं, चाहे वो बॉयज़ हों चाहे वो गर्ल्स हों। स्पेशली उनको तो बहुत मिलते होंगे जो कोचिंग ले लेते हैं, जिनका नहीं हो पाता, उन पर मैं बाद में आऊँगा। पर बारी है फ्रेशर्स की। देखिए, कोचिंग सिर्फ एक हवा है, ऑनेस्टली बोलूँ, चीज़ें वही हैं, आप पैसा है तो ले लो यार, हम मना नहीं करेंगे आपको, आपका पैसा आप जाने, हम क्या करेंगे इसमें। बट ऑनेस्टली सेल्फ स्टडी से भी सिविल सर्विस निकल रहा है। मेंस में हो सकता है, हम मान सकते हैं कि आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लीजिए कोई भी offline, it would be sufficient. But prelims के लिए हमें नहीं लगता कोई टेस्ट सीरीज़ की, इवन that कोई आपको किसी कोचिंग की ज़रूरत है। देखिए, बहकावे में मत आइए। मैं कल मुखर्जी नगर था एक दो घंटे के लिए भी, क्योंकि पश्चिम बिहार से कोचिंग क्लासेस से पहले मैं मुखर्जी नगर भी था थोड़ा सा। तो वहाँ पे एक पोस्टर देखा मैंने एक्चुअली कि हमारी बैच के अंदर वो ये बत, आ, आप लाइक अग्रवाल जो स्वीट है उसके सामने बिल्डिंग, उसके पीछे बैक साइड में पोस्टर्स लगे हैं, नहीं है तो देख लेना कि हमारी क्लास में एनसीईआरटी का अध्ययन कर लेने के बाद आपको कोई भी एनसीईआरटी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह के दोस्तों पोस्टर्स भी आते हैं, फ़ीस आठ हज़ार है उनकी, मैंने देखा इस चीज़ को। तो इस तरह का बहकावा भी कहीं ना कहीं आपको ब्लाइंडली फेथ किसी पे भी मत करो, इवन हम पे भी नहीं, हम तो साफ बोलते हैं यार, अपनी अकल खुद लगाओ और उसी के बाद थोड़ा सा आगे बढ़ो। जो लोग इस तरह के कमेंट्स करते हैं, लिखते हैं, पोस्टर को अट्रैक्टिव करवाते हैं, तो उनका मेन मोटिव पैसा ही होता है और कुछ नहीं है। एक सच्चा टीचर हमेशा वो यही बोलेगा, यार अपने हिसाब से करो, चीज़ें हैं, रिसोर्सेज हैं, बट आपको बेस्ट रिसोर्स के बारे में ऑप्शन दे सकता है कि भैया डिसीजन लेकिन आपको लेने हैं, जैसा कि हम आपको हमेशा बताते हैं कि आपकी मर्जी, शॉर्टकट्स भी दिखाते हैं, लॉन्ग कट भी दिखाते हैं, इसका जो मन आप यूज़ करें, डिसीजन आपके होंगे। तो यही है, नई एनर्जी है, स्टार्ट करो। अगर कुछ एस्पिरेंट्स ऐसे भी होंगे कि यार फोर्टी परसेंट से ऊपर कूदे नहीं है आज तक लाइफ में, एवरेज स्टूडेंट्स बिलो एवरेज भी रहे हैं, कोई नहीं यार, that's a part of life. ऐसा भी हो सकता है कि आप लोग उस समय सीरियस ना हों या फिर हों लेकिन घर की उलझने या फिर डेली बेसिस की जो नीड्स होते हैं, कुछ लोग काम भी करते हैं, मैं देखा है काफ़ी लाइफ में, काफ़ी तो हो सकता है मार्क्स ना आ पाए, लेकिन अब अब आप सीरियस हैं तो हो सकता है। क्योंकि आई थिंक 2012 के अंदर दो इग्नू स्टूडेंट्स थे जिन्होंने कभी स्कूलिंग रेगुलर नहीं करी थी। पार्ट टाइम मीन्स उन्होंने एन आई ओ एस से स्कूलिंग करी, फिर इग्नू से स्कूलिंग करी। ये सब प्राइवेट कॉलेज जिसको घर बैठ के जो स्टडी करते हैं और उनका सिविल सर्विस में हुआ था। तो एग्जाम्पल्स बतेरे हैं, मैं एग्जाम्पल्स देने के लिए नहीं बैठा, जस्ट आपके अंदर एक मोटिवेशन कि लड़ो तो सही, एटलीस्ट एक बार उठो तो सही। एक्सक्यूजेस दे देना बाद में, जब आपकी एज ख़त्म हो जाए फिर बहुत एक्सक्यूजेस मिलेंगे आपको लाइफ में देने के लिए, जस्टिफिकेशन देने के लिए in front of the public. But एक बार लड़ो, स्टार्ट तो करो, फिर आगे देखो क्या होता है। अब बारी आती है एक्सपीरियंस्ड की। यार देखो, एक्सपीरियंस्ड हो, चीज़ें समझ सकते हो आप लोग। आपको मैं ज़्यादा तो नहीं बोलूँगा, बस ये बोलूँगा कि शायद लक फैक्टर काम नहीं कर रहा आपका, हार्ड वर्क किया हो, बट वो होते हैं ना एग्ज़ाम के वो दो घंटे, शायद उसमें कुछ गड़बड़ हो गया हो। बाकी पैटर्न तो ठीक ही है, बट थोड़ा सा फर्निश करो इस बार अपने आप को, इन द सेंस रिकॉल पे थोड़ा ज़्यादा फोकस करो, क्योंकि वो दो घंटे में ना रिकॉल नहीं होता ना, तो फिर वहीं से दो दो मार्क्स कम होते चले जाते हैं और फिर हम कट ऑफ से बाहर हो जाते हैं। रिकॉल पे बहुत फोकस करना है। अगर मैं सिक्स टाइम सेवन टाइम्स अगर टाइम टेबल में दे रहा हूँ तो एटलीस्ट आपको कम से कम मेरे से दो से तीन बार और ज़्यादा लेके चलना है। मीन्स फिंगर्स पे होनी चाहिए चीज़ें, एकदम बिल्कुल फिंगर्स पे। जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, चाहे एन सी ई आर टी हो चाहे कुछ भी, क्योंकि प्रीलिम्स ऑनेस्टली बोलूँ तो ये लॉटरी है, सच बता रहा हूँ। ऐसे ऐसे धुलंधर्स भी देखे हैं जिन्होंने इंटरव्यू फेस किया, प्रीलिम्स रह गया। कुछ ऐसे भी देखे हैं जिनके जिन्होंने तीन महीने में स्टडी करके क्रैक कर दिया। तो prelims is just like a lottery. Hard work के साथ लक भी बहुत मैटर करता है, क्योंकि वो जब दो घंटे का जिसने वो प्रेशर झेल लिया उसका हो जाता है, जो नहीं झेल पाया, चाहे भले आपने कितना पढ़ लिया हो, वो दो घंटे में आप सब ब्लंडर करके आ जाओगे, फिर क्योंकि मार्क गलत करके आओगे फिर बाहर हो जाओगे। तो यही बोलूँगा कि पेशेंस रखो अपने ऊपर, विश्वास रखना बहुत ज़रूरी है। कभी ये मत बोलो कि क्या मैं कर पाऊँगा नहीं कर पाऊँगा। हमेशा ये सोचो यार मैं मुझे टारगेट फॉलो करने हैं, चाहे व्हाट्सएवर आप अपने डेली के टारगेट बनाओ। कभी इस बारे में कभी मत पढ़ो क्या होगी लाइफ, नहीं होगा तो क्या होगा, तो आप और ज़्यादा नर्वस हो जाओगे। नर्वस हो, हो जाओगे तो छोटे मोटे एग्जाम्स की तरफ भागोगे, एसएससी, रेलवे, स्टेट पीसीएस, ये दुनिया भर का वीडियो वीडियो स्टू, ये टैट पैट, राइट, फिर वहाँ से डाइवर्शन स्टार्ट हो जाएगा। तो जो सोचा वो भी गया, क्यों उसमें उलझ जाओगे, फिर वो फिर ये सिक्योरिटी को लेके मन में रहेगी क्षमता कि यार सिक्योर हो जाए, पहले अपने आप को सिक्योर कर लें।
देखिए यूपीएससी की स्टडी करने के बाद एक आदमी वेल मैच्योर हो जाता है और उसको कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली अच्छी जगह फील्ड मिल जाती है, चाहे वो अपनी टीचिंग लाइन में आ जाए, किसी और फील्ड में आ जाए। तो करियर हम मान सकते हैं कि टेंशन रहती है सभी को यार, ऑफ कोर्स ह्यूमन है, नेचर है, लेकिन फोकस अभी चार से पाँच महीने ना सिविल सर्विस पर लगाओ और देखो, अपना बेस्ट दो, एक्सक्यूजेस के हटा के कि एक बार अपना बेस्ट देने के बाद रिजल्ट ना निकले तो एक अलग चीज़, पर एक बार अपना बेस्ट देना है इस बार, चाहे कुछ भी हो जाए, कि इसके बाद ऐसे लड़ाई करनी है कि यार मेरा लास्ट है, इसके बाद शायद मैं किसी और फील्ड में निकल जाऊँ या किसी और एग्जाम्स की तरफ बढ़ जाऊँ, बट इस बार मुझे अपना हंड्रेड परसेंट दे के निकलना है। जब इस तरह की होगा ना एक, एक तरह से, हम ये भी नहीं कहते कि आप पाँच घंटे सोइए, नहीं, हैव प्रॉपर स्लीप, सात घंटे सो तो सो, लेकिन टारगेट्स के ऊपर दिमाग में रहना चाहिए। रात को सोते समय रिवाइज कितना किया उसको पूरे दिन से में घुमाओ, क्या चीज़ें चल रही हैं, कितना मैंने पढ़ा, इसी को डेली बेसिस पे करो, देखना फ़र्क ज़रूर आएगा। एक्सपीरियंस हो, बाकी मेंस के ऊपर और अपना ऑप्शनल जितना ज़्यादा try to connect with the current affairs, अगर जिनका पी एस आई आर है, ज्योग्राफी है, सोशोलॉजी है, पबएड है, और भी चैप्टर्स हैं, लाइक और भी ऑप्शंस हैं, इनको करके देखो एटलीस्ट एक बार, देखना फ़र्क आएगा, काफ़ी फ़र्क आएगा। अब बारी आती है हाउस वाइफ्स की, हाउस सिस्टर्स हो गए और specially part timers, college aspirants. We do accepted time कम है, कॉलेज में लेक्चर्स बोरिंग होते हैं, ज़्यादा टाइम मस्ती में भी निकल जाता है, और कुछ पार्ट टाइमर्स हैं जो अपने आप से लड़ रहे हैं, पहले तो फाइनेंशियल प्रॉब्लम से लड़ रहे हैं कि करना बहुत कुछ है लेकिन फाइनेंशियल प्रॉब्लम बीच में है, तो अपना को मोटिवेट करते रहिए और हमेशा मोटिवेट रहिए। जिसमें आपको यहाँ पे ये बोलूँगा, वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है दोस्तों। बाकी हम आपके साथ हैं, हैव फेथ ऑन अस, जो चीज़ें कमिटमेंट है वो चीज़ें ज़रूर पूरी होंगी। तो guys thank you and thank you for watching our video.